नमस्कार, आज की हमारी कहानी दो बैलों ki कथा आज बहुत ही संक्षिप्त में इसका सारांश कर रहे हैं। यह कथा 1931 में मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई थी और यह Hindi कहानी है। अगर इसकी विधा का प्रश्न आता है तो यह Hindi कहानी है। सारांश में दो बैलों ki कथा मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखित रचना है। प्रेमचंद अपनी रचनाओं के माध्यम से संदेश देने में माहिर हैं। समाज को अपनी रचनाओं के माध्यम से कैसे जगाया जाए यह उन्हें अच्छी तरह आता है। यह कहानी सांकेतिक भाषा में यह संदेश देती है कि मनुष्य हो या कोई भी प्राणी हो, स्वतंत्रता उसके लिए बहुत महत्व रखती है। स्वतंत्रता को पाने के लिए लड़ना भी पड़े तो बिना हिचकिचाए लड़ना चाहिए। जन्म के साथ ही स्वतंत्रता सबका अधिकार है, उसे बनाए रखना सबका परम कर्तव्य है। दो बैलों ki कथा में बैलों के द्वारा लेखक अपने विचार समाज के समक्ष रखता है, समाज के सामने रखता है। इस कहानी में दो मित्र बैल अपनी स्वतंत्रता को बनाए रखने के लिए संघर्ष करते हैं। यह कहानी दो बैलों के बीच में घनिष्ठ भावात्मक संबंध को दर्शाती है। यह कहानी मनुष्य और जानवर के बीच में उत्पन्न परस्पर संबंध का सुंदर चित्र भी प्रस्तुत करती है। Thank you for watching.